आपको बजन के आवाज आ रही होगी क्योंकि बाहर अभी पूजा चोकी पर दीदी कर रही है पूजा अभी दीदी ने पूजा करती है चोकी पर चलो अब मैं भी हाथ जोड़ता हूं माता का श्रिवात लेता हूं फिर कॉलिज चलते हैं तो गाइस अभी मैं अगया हूं कॉलिज में और रास्त भाई बच्चे बहुत कम दिख रहे हैं फ्राइडे है ना जिसलिए हो सकता है कम आ कि अधर कर ने वाली थी वह थी नहीं तुम्हें यहां पर आगया था ऐसे ही टहलते हुए और एन्सी सी के जो कैडिट्स से बाई वह प्रैक्तिस कर रहे थे तो वह मैंने आपको दिखाया उधर कर रहे थे ना दूसरे वाले उसमें उधर जाना लौड नीथा अभी इसलिए मैं आपको दूर से दिखा दिया, चलो अब एकनोमिक्स्की क्लास में चलते हैं, मैं हमका मैसे जा है, क्लास हो रही है और देखो कईज, फ्लैग लग गया आज दूसरा वाला, में कह रता है नवह डामेज हो गया था अब मेरी भाई एकनोमिक सी क्लास हो गई है एक गंटे की वाई पूरी टास थी तो चलो अभी गोंटे दर दर पिर चलेंगे इंगलिस की क्लास के लिए और शेरिया बोलते हैं और यहां पर कुत्ते सो रहे हैं भी डॉक सो रहे हैं उनके लिए उनके लिए बिचारे वो यह एंपर रहते है न यह गार्डन बना हुआ है साइड में कि अब कि अब रहे हैं आगार्ण से खंगे उनके लाइड में कि अब जा रहे हैं हमारी इंग्लीश की क्लास है विचलो चलते हैं मैसीज आया है मैम का कि अब जाद आज पानी क्यूं नहीं आ रहा है मशीन में किसी भी कॉलज की साधे उन में चेक करा मैंने पानी आई नहीं रहा है और आज ही मिला पानी खताम हो गया चलो बई नहीं ऐसे भी अब तो सारी क्लास होई गई है अब भरी जाना है आज देखो प्रिंसिपल सर की गाड़ी यहां पे सिर्फ उनकी गाड़ी खड़ी होती और किसी की खड़ी नहीं होती वो स्पैशल है भाई आखिर प्रिंसिपल है कॉलिज के अब चलते हैं घर पर कि आज जाद है कुछ हुआ नहीं जाद बच्चे आज बच्चे ऐसे हो गए है ना फ्राइडे को तो खुदी नहीं आएंगे सैटरेड़ी को मैंनी आती है आफ रहता है क्योंकि तो फ्राइडे को खुदी नहीं आते मतलब तीन दिन के और अगया हुँ है कि आल अогडरे में थोड़ी देर लेट गया हूं इसक्रम चलो अभी लाइट करते हैं तो जोड़ी देर में क्यूंकि मैं लंच भी नहीं लेके गया था मैं सोच रहा था जल्दी आ जाओंगा पर वही टाइम होगे क्लासिस में चलो अब कर लंच करते हैं अब इनिच लेड़ जल्दी से बोल लेता हूं मैं वरना ममी कूकर में खाना बना रही हैं कभी सीटी की आवाज आ जाए जाए और अभी हो गया है पूजा का टाइम हम सब बैठके आर्टी कर रहे हैं देखो बजन अज परशाद में ममी ने बनाए हैं चावल आलू मतर और पनीर के चावल अब हम बनाएं साई बाबा के मंदिर गर के पास में याएं में डैडि और चीकू जा रहे हैं दर्शन करते हैं साई बाबा की आपको भी दिख अरवाव दिर्शन अब इम आ गए हैं मंदिर में चलो बनाः चलते हैं तो गाइज अभी हमने ले लिए परशाद चलो बंदर चलते हैं मंदिर में कर दो तो पिल कुछ आई पाहिएं को जादा है क्यों देख साथ यह देक्टना है तो गाए तब हम दर्शन करके आ गया है मंदिर में सभाई बहुत अच्छा लगा अंदर कीरतन चल रहा था वहां पर तुन अच्छा लग रहाता ना और हमने सारी परिकर्मा की बाबा के दर्शन किये और मैं आपको बता दूँ है दिल्ली का दूसरा सबसे बड़ा भाई साह गाए बाबा का मंदिर है उनके बाद दिल्ली का दूसरा सबसे बड़ा मंदिर है शाहधरा में एखो अभी चीको ओ डैडी परशाद खा रहे हैं अ चा लग रहा है अच्छा लग रहा है तर पर चलते हैं सो गाए अभी हम आगा है मंदिर से दर्शन करके और बहुत फुली की सब्जी इधर है रोटी और यह है आलू की सब्जी और उसकी कुट्टू के आटे के पूरियां यह शिखा देकी गई है परशाद से लोगाइस इस व्लॉग कॉब में ही एंड करता हूं आई होप आपको अच्छा लगा होगा अच्छा लगा हो तो लाइक जरू करन और ऐसी मेरी वीडियो अगर आपको देखना पसंद है और आगे आप देखने चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मिलते हैं अगले व्लॉग में तब तक के लिए बाबाय टेक केर एंड थैंक्स पर वाचिंग